हलो दोस्तो आज हम यहाँ पर Q2 Result Analysis करेंगे और किस शेर का वह हम करेंगे D-Link Limited का D-Link की बात करें कि हमने इस Shares related कभी यहाँ पर बाते करी है तो आपको बता चलेगा यहाँ पर अगर हम D-Link को यहाँ पर करें तो D-Link में हमने यहाँ पर बाते करी हैं पांच महीने पहले भी यहाँ पर बाते करी थी 11% की गिरावट ठीक है reason कितना और गिरेगा उससे इलेक्टिड बाते करी थी और उससे पहले अगर आप देखोगे तो D-Link की मैंने यहाँ पर लाश दिवाली को यहाँ पर महुलर ट्रेडिंग में बाते करी थी जब इस शेयर प्राइस कितना था 200 रुपे के आसपास का शेयर प्राइस था उसके बाद आप देखोगे इस दिवाली उस दिवाली से इस दिवाली ठीक है लगभग लगभग एक साल होने को आ रहे हैं और एक साल से पहले ही आप यहाँ पर देखोगे तो इस शेयर ने अगर इसके हाई को मैं टच करूँ तो लगभग सब्तर से 80% के रिटरन दे दिए तो इसे ही कहते हैं मिट टर्म इन्वेश्मेंग की आपने अच्छा इखासा इन्वेश्मेंट किया और आपने लगभग एक साल के अंदर अच्छे इखासे रिटरन यहाँ पर बना लिए 80% एक अच्छे इखासे रिटरन बना जाते है अभी आप देखोगे मार्किट गिरावट के साथ में यह शेयर थोड़ा सा नीचे आता हुआ दिखाई दिया है क्या यहाँ पर बेच देना चाहिए या यहाँ पर खरीदना चाहिए उससे लेटर में यहाँ बाते करने वाल हूँ तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे जानेंगे बट उससे पहले आपसे रुक्वेश्ट है कि चाइनल को सब्सक्राइब I am small cap investor चाइनल को सब्सक्राइब करे बेल आइकन को हिट करे और के notification को अन करे और जितना हो सके सीखने की कोशिश करे सीख कैसे सकते हो सीखना आप वीडियो के तुरू है ठीक है वीडियो में यहापर देखके सीखिए कि किस तरीके से यहापर चीए चलती हुई नजर आती है दूसरा अगर बारी किया जानना है तो आप क्या कर सकते हो यहापर यह नंबर है 8605-40501 8169-265037 दुनों नंबरों को सेव कर लीजिए बेसिक्स टू एडवांस टेक्निकल रिसर्च फंडामेंटल यहापर आपको सेटिविकेट नहीं दिया जाएगा सिखाया जाएगा और सिखाया क्या जाएगा क्यों क्या कैसे किस लिए के जवाब दे जाएगे कि यह शेयर लेना क्यों है यह शेयर बेचना क्यों है क्यों यहाँ पर से तेजी हुई है क्यों यहाँ से शेयर गरता हुआ नजर आ रहा है कहां से बॉटम है कहां से टॉप है एस वेल आपको यहाँ पर पदा चलेगा कि किस तरीके से चीज़े काम करती हुए नजर आती है तो यहाँ पर आपको वो जमाब मिलते हुए नजर आएंगे कौन सा शेयर लेना है, कौन सा बेचना है, किस तरीके से लेना है यह स्कोर्स से आपको बढ़ चल जाए छे से महीने से एक साल का experience लीजेगा आप यहां पर अच्छे बनते हुए नजर आओगे stock market में dealing की बात करें तो यहां पर देख सकते है इस primarily primarily engaged in marketing and distribution of networking product it operates through our distribution network and wide range of product portfolio and solution with a nationwide reach across india तो हम बात करें dealing के आपने routers वगेरा देखे होंगे अगर आप यहां पर आपके घरों में routers होंगे तो आपको बता चलेगा कि यहां पर internet लगा होगा तो यहां पर चलेगा dealing के यहां पर जादा यूज होते हुए दिखाई देते हैं और भी company आती है as well as यह surveillance और securities में भी यह company काम करते हुए नजर आती है ओके यहां पर अच्छा गासा इनका product portfolios है यहां पर इनके बारे में जानना चाहते हैं इनके adapters भी आते हैं इनके यहां पर routers भी आते हैं connectors भी आते हैं तो यहां पर आईक बार जाके इनके business model इनके products home networking, surveillance, accessories, flagship product यह सब चीज़ आप जाके एक बार देख लीजिए ताकि एक idea लग जाए कि आप यहां पर किस company में यहां पर काम करते हुए नजर आ रहे हो दूसरी बात करें company की तो company यहां पर देखिए अच्छा कासा product portfolio यहां पर नजर आता है different kind of router switches and wireless devices, surveillance network, securities यहां पर काम करती है market share की बात करें तो company is a leader in the shipment of the switches and wireless local area network product with the market share 30 to 40% लपर 30 to 40% का market share के बाल इस नहीं लिए रखा है और यहां पर 95% revenue domestic से आती है और 5% export मादा export भी करती ही नजर आती है तो overall बात करें company अच्छी कासी है बात करें company की तो जैसे कि हमारे channel का नाम यह I am small cap investors तो हमें यहां पर छोटे share से लेटेट बाते करते हैं तो यहां पर दुबारा 1060 करोट रुपे की company है तो बहुत छोटा share है 11 का PE industry का PE 37 का है तो यहां पर याद रखिएगा share बड़ा सस्ता नजर आता है बट still मैं आपसे अमिशा कहता हूं कि PE के base पे काम नहीं करना है PE कम है तो ज़्यादा भागेगा PE ज़्यादा है तो गिर जाएगा ऐसा कुछ नहीं है ठीक है ना चीजों को आपको different तरीके से हर चीज को analyze करके यहां पर देखना है ROC ROE की बात करें अच्छा खासा नजर आता है ठीक है ना अच्छा खासा यहां पर ROC ROE है इसका मतलब क्या है कि company long term के view से आप देखोगे तो छोटा share है तो ups and downs आते रहते हैं बट still उपर की तरफ ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है debt free share है कोई pleasing नहीं है dividend भी company देती हुए नजर आई है दो का face value है और सबसे अच्छी बात क्या है intrinsic value 361 रूपे के आसपास की है जो की इसने अभी फिलहाल आप देखोगे तो इसने touch भी किया था उसके बाद नीचे आया ठीक है और चीज़े इसी तरीके से चलती हुई नजर आती है अब बात करते कंपनी के बारे में तो कॉंस तो यहां दिखाई नहीं देते है बट प्रॉस देखोगे तो debt-free share 51.3% का CAGR पांस साल में यहां पर देखोगे अच्छा खासा dividend yield तो सब कुछ अच्छा खासा नजर आता है अब बात करते कंपनी के results से लेटिर जो कि यहां पर एक दो दिन पहले आते हुए दिखाई दिये sales की बात करें तो कंपनी की sales लगातार अच्छी आ रही है और यहां पर आप देखोगे यहां पर इसे छोड़ देते हैं March 2023 तो अभी भी highest ever sales पर बैटी हुई है नेट पॉफिट की operating profit की बात करें तो देखिए अच्छा खासा operating profit है 30 करोड का quarterly base पर तो और अच्छा performance है as well as yearly base पर बात करें तो yearly base पर कंपनी का margin भी ठीक ठाक नजर आता है और quarterly base पर और अच्छा है यहाँ पर आप देखिए net profit और net profit की बात करें तो यहाँ पर highest ever net profit आता हुआ दिखाई दिया है तो यह क्या है एक positive चीज यहाँ पर नजर आती है और company के EPS में growth आता हुआ नजर आ रहा है जो की अच्छी चीज़ है यहाँ पर देखिए 6.52 का EPS है yearly based बात करें yearly based पर company का performance अच्छा है 223 करोड से सीरे 10 साल में 1100 करोड के आसपास का यहाँ पर sales बढ़ती हुए नजर आ रही है operating profit यहाँ पर company का अच्छा खासा बढ़ा है net profit की बात करें 77 करोड से 90 करोड तक पोच्छी हुई नजर आ रही है reserves की बात करें यहाँ पर हम देखें और चीज़ों की तो dividend company ने देखी अगस्त में यहाँ पर 5 रुपे का 18 अगस्त को यहाँ पर 5 रुपे का ठीक है तो यहाँ पर company dividend 3 रुपे का इस तरीके से देती भी नजर आ रही हो और जिस तरीके से dividend बढ़ रहा है यह चीज़े बता रही है कि company तभी dividend दे रही है जब यहाँ पर कुछ कमा रही है और अच्छा खासा कमा रही है तो और बढ़ तब बढ़ के यहाँ पर dividend आ रहा है बात कर रहे हैं यहाँ पर positive cash flows है और यहाँ पर आप देखो कि promoters की holding तो 51.02% as it is बने हुई है ना खरीद रहे है ना बेच रहे हैं यहाँ पर बात करें इस particular quarter में FIs ने थोड़ी सी इस्सेधारी मामूली सी बढ़ाई है दियाएज ने इस्सेदारी मामूली सी बढ़ाई है और पब्लिक से हिस्सेदारी थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर कम होती ही नजर आ रही है और इसमें भी आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखिए मुकेश जी ने आप 7.38 ओके आशिश का चोले सार यहाँ पर दो कौटर पहले ही निकल चुके है यहाँ पर न्यूस की वह ऐसे गिरा भी तशे है यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर शिवानी तेज असने लगव वह 1.98% की ओल्डिंग इस कौ क्या है चैनल को सब्सक्राइब बैल आईकन को हीट आल को नोटिफिकेशन को आन करियेगा बाइंग जाने की रिकमेंडेशन है निए चाइनल और चीजों को सीखना है सीखने के लिए यहाँ पर है कोर्स है सब चीज है यहाँ पर आप जाके कान्टेक कर सकते हो अब बात कर होते हैं तो थोड़े से गेंस के साथ नहीं निकलते हैं इस इत को याद रखिएगा अब बीट में यहां पर बार-बार हर्डल्स भी आते हुए नज़राएं इसने 200 यहां पर ब्रेक किया है बट यहां पर ठीक है कोई परिशानी नहीं है कंपनी के नंबर अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं और यहां पर आप देखोगे तो जो इसका वाल्यूम और प्राइस का जो भीएविर है अच्छा गासा मुझे नजर आता है मार्केट अभी गिरी है तो उसकी वेज़े से चीज़े किया है थोड़ी सी नीचे की तरफ खीशते हुए नजर आ रहा है बट इस परफेक्टली फाइड क्योंकि नंबर कंपनी की बात करें अच्छे गासे हो आते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे लगता है थोड़े ब चार सो एकसर रुपे के आसपास के यहां पर तारगेट है ठीक ना तो चार सो एकसर रुपे यहां पर से अगर मैं देखूं तो कितने परसेंट यहां पर बनते हैं लगभा 52% की अब भी नजर आती है थोड़ा सा पेशेंस आपका टेस्ट करेगा बट जिस दिन यह भागे है तो डर है तो वो बेच भी सकता है वो आपकी मर्जी है बाकी हम यहां पर बात करें बाइंग कम बरेगी बाइंग बनेगी जब यह 3045 के उपर रुकेगा ओके ठेरेगा और इसमें उपर की तरफ मोमेंटम आएगा तब अब मार्केट कल थोड़ी सी डाइसी हो सकती है प्लाउस फिर भी लगाना है रिस्क मेनेजमेंट को हमेशा फॉलो करना है ताकि आपके पैसे बाइने हैं तो थैंकी सो मच गॉट्राइब